हाई फ्रेंड्स आज हम लोग सिखेंगे बेंजो इंडियन इंस्टुमेंट है मेरे पास यह कवाली बेंजो है यह एलेट्रिक पर लग सकता है हम लोग ने यहां पर अंदर माइक अल्रेडी सेट है यह उसका वॉल्यूम बटन है इसके नीचे यहां पर चार स्ट्रिंग का एक सेट है जिसको जाला बोलते है उसके चार स्ट्रिंग की की यहां पर दिया है यह देखिए 1234 यह दो स्ट्रिंग के पीछे की साइड में 12345678910 11 11 11 सूर का एक पुरा तरंग है इसको तरंग बोलते हम लोग यह तरंग को आपको भी राग में कर सकते हैं अगर आपका यमन राग है तो इसमें सारे गमा मर्ज उसको आप त्युरा ट्यूंग कर सकते हों ऐसा करके आप एक ए्टमस्फियर के लिए तरंग हम लोग यूज कर सकते साथ में जाला जो है उसको अप साब परसा के इस साब से भी कर सकते हैं जो मैं यह जो मैं open play कर रहा हूं यह काली पांच है काली five यान्य वी-fled अगर मैंने वी-fled ट्यून किया है तो यह वाला जो सा है यह यह मुझे मिलेगा काली दो यानने इफ्लेट यहां से मुझे इफ्लेट स्केल मिलेगा यह मैं मेड़ वाला स्टिंग प्ले कर रहा हूं अब यही पर सेम कीज यूज होगी बट मैं लो वाला स्टिंग प्ले करूगा तो जैसे गीटार में हैом फुलॉफ होता है वैसे बेजram, इक प्ले करने का स्टाइल है, उसको है Middle और पूल आप बोल सकते हैं मतलब है आप यह की सको बजा के इसको आप है में आर कर सकते हैं यह जो साउन है यह में जो के लिए स्पेशल साउन है कि मैं प्ले नहीं कर रहा हूं देखिए कि मैं में आप से बजा रहा हूं यह कुलाओ कि मैं नहीं तबा कर ना कर रहा हूं है इसको प्ले कर रहा हूं प्लम का मज़भ है पीछे की तरव जा रहा हूं झाल झाल यह चुपी के इसको आप सिंगल स्ट्रोग भी बजा सकते हो इसको आप डबल स्ट्रोग भी बजा सकते हो झाल झाल है है 10 बहुंस दिखे नकीजे पिले कर रहा है तन टन टन टन, डाकिज टाउण डासे दाकिडन भी, आप टाउन cricket, रान आप टासे दाउण strongest अगर आप हर्मोनिम बजाते आप प्यानों बजाते तो वह इसे ही नोट से इसकी जैसे के अगर हम लोग प्यानों प्ले करते हैं या हमने बजाते हैं यह सफेद एक है आपका और यह दो जो ब्लैक नोट होते हैं सफेद एक काली दो काली तीन काली चार और यह काली पांच और यह सफेद एक सफेद दो सफेद तीन सफेद चार सफेद पांच सफेद छे सफेद साथ यह सारे का मवद अनिसाद थोड़ा सा स्लोप ले करना क्योंकि यहां यह इस स्लीप होने का बहुत चांस होता है बट अग पर प्रैक्टिस करेंगे इसको रोजाना प्रैक्टिस करेंगे तो यह पूर्शन स्लिप नहीं होगा आपको पूर्शन स्लो प्रैक्टिस करना है पूर्शन स्लो प्रैक्टिस करना है कर दो दो कर दो यह जो पीक है इसको जितना आप सॉफ्ट लेगे जितना पतला लेगे उतना आपको रिल बजाने के लिए अच्छा होगा कर दो आप करना है आपको पहले सिंगल स्ट्रोक से आप प्ले कर सकते हों कर दो दो कर दो अच्छा हो ऐजा रने कीर स्ट्रोड़ म olsun फिचार वाला स्टोक जितने वे अलंगकार्स है जैसे कि अगर आपना हर्मोनियम सिक्खा है या तो हर्मोनियम का अलंगकार्स भी आप इस पर प्रैक्टिस कर सकते हो जैसे कि सारे गरे नामा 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 गर तो आपका सायाओं पे हैं आपका निशे के सूर्ख वो कौपा किस्में परत को अ पनोत Means सानी दब का बां ऐसा सा才 रुआ का मां पा दिंआ सानी दब का बां दिंआ सानी दब का बां शर रिंआ यह मैं बजा रहा हूं इफ्लेट मेंजर अगर मुझे माइनर बजाना है इफ्लेट माइनर तो बजाए इनर यह रहा हूं भुझ रहा हूं वितना है यह माइनर है मेजर माइनर में भी यह नेचरल माइनर है इसमें मैलोडिक माइनर भी बजा सकते हैं सिफ गर को कुमल करना याने थर्ड नोट को फ्लेट करना बाकी का सारा नोट नेचरल होगा यह यह नोट यह मैंने थर्ड फ्लेट यूज किया हार्मोनिक माइनर भी होता है इसमें हार्मोनिक माइनर में थर्ड और शिक्स फ्लेट वाला यूज करना है बाकी सारा जो नोट से ना वो नेचरल यूज करना है हार्मोनिक माइनर यूज करना है इसमेंट बेंजो इसको आप आराम से स्लो स्लो प्रेक्टिस कर सकते हो अगले लेसन में मैं कुछ राग वगरे इसमें सिखाऊंगा आपको थैंक्यू झाला यूज करना है